मित्रों, ग्राम लिलो में समझ जाइए कि 19 तारीख से बहुत बड़ा एक प्रवचन का आयोग किया जा रहा है, यज्ञ का आयोग किया जा रहा है, श्रीमद् भागवत कथा, जिसमें पूरे गांव के लोग शामिल रहेंगे। और सबसे बड़ी बात है कि कथा के जो वक्ता हैं गौतम कश्यप जी हैं, जो कि इसी गांव के और हमेशा लोगों के बीच में हमेशा राज करते हैं। अच्छा, क्या कहना चाहिएगा आप लोगों को, क्या संदेश दीजिएगा?
मैं तो सभी को यही कामना करूंगा, सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामयः, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्। इसी कामना के साथ हम हमारे इस क्षेत्र के महान कलाकार श्री गुंजन सिंह जी को मैं एक निवेदन आग्रह करना चाहता हूं कि आप इतने अच्छे कलाकार हैं और इस तरह के हर एक कार्यक्रम में आपका सहयोग विशेष रूप से रहता है। मैं भी आपसे एक कथा प्रवक्ता होने के नाते से मैं आपसे आग्रह करना चाहता हूं कि हमारे गांव ग्रामीण जनता को आपसे बहुत ज़्यादा अपेक्षा है और इस अपेक्षा को आप रखते हुए अगर मेरी बात आप तक हो जाए तो आप हमारे इस कथा में किसी ना किसी दिन 19 से 25 के बीच में कुछ समय निकाल कर आप हमारे इस कथा में आइए और हम ठाकुर जी से कृपा उम, उम, करेंगे कि आपकी जो भी कामना है ठाकुर जी अवश्य ही परिपूर्ण करें और आप जिस कामना से इस क्षेत्र में भ्रमण कर रहे हैं कर रहे हैं, आप अपने कार्यों में प्रगति करते रहें, इसी कामना से मैं ठाकुर जी को प्रार्थना करता हूँ।
अभी समझ जाइए मैं ग्राम लिलो में हूँ, कथा 19 तारीख से होगा, लेकिन यहाँ के कुछ ग्रामीण लोग हैं जो जिनका की कहना है, हालांकि मत पूरे ग्रामीण का है, लोग अपने अपने कार्यों में उपस्थित है, लेकिन गौतम कश्यप जी का कहना है कि अगर ये वीडियो हमारे nawada जिला के मगही व भोजपुरी के सुपरस्टार गुंजन सिंह जी इस वीडियो को देख रहे हैं तो मैं उनसे आग्रह करना चाहता हूँ एक प्रवक्ता के नाते, एक कथावाचक के नाते कि आप जिस कार्य में अपना उन्नति कर रहे हैं हमेशा आगे बढ़िए, लेकिन हमारे पूरे गाँव समाज का एक आपसे विनती रहेगा कि हमारा कथा में 19 से 25 तक अगर आप 2 मिनट के लिए भी हमारे कथा में आ जाइएगा तो चार चांद लग जाएगा और लोगों के बीच में हमेशा खुशी का माहौल तो रहता है, लेकिन अगर आप आ जाइए तो हमेशा खुशी का माहौल रहेगा। इसलिए अगर ये वीडियो गुंजन सिंह जी देख रहे हैं, मैं उनसे विनती करना चाहूँगा कि आप द-, 2 से 4 मिनट के लिए भी इस गाँव में आइए और अपना योगदान दीजिए। हमेशा जिस प्रकार से आप nawada जिला nawada लोकसभा में हमेशा जिस प्रकार से आप चर्चित में है, लोगों के दिल में हमेशा राज करते रहिए। बाकी तमाम जितने भी जनता लोग देख रहे हैं, आप अपना प्रतिक्रिया क्या रखना चाहते हैं, आप देख रहे हैं fatafatnews, मैं आपके साथ सन्नी कुमार, जय हिंद। जब भी कोई कथा होता है तो आप देखते होंगे कि इनका नाम हमेशा उस जगह पे आगे आता है। आखिरकार इनको नाम से परिचय देने का बात नहीं है। जब भी किसी भी प्रकार का देखते होंगे तो इनका हमेशा कथा पे या टीवी पे चैनल पे, बहुत बार इनका टीवी चैनल पे भी न्यूज चला है, हमेशा गौतम कश्यप जी इनका नाम है और हमेशा लोगों के दिल में हमेशा राज्य करते हैं और इनके द्वारा ग्राम लिलो में जो है श्रीमद् भागवत कथा का आयोजन किया जाएगा। हम इनसे जानना चाहेंगे कि आखिरकार आपके मन में ऐसा विचार कैसे आया कि इस प्रकार का कार्य अपने गांव अपने समाज के लिए करना चाहिए। सबसे पहले हमारे न्यूज fatafatnews में आपका स्वागत है।
जी बिल्कुल स्वागत है, धन्यवाद।
हाँ, एक बताइएगा कि मतलब कैसे अचानक आपके मन में आई है कि नहीं इस प्रकार का कार्य जो है शुभ कार्य अपने गांव में अपने समाज के लिए करना चाहिए।
हमारे ठाकुर जी की बहुत कृपा रही कि ठाकुर जी ने मुझे ऐसा इस कार्य के लिए चुना, इसके लिए मैं ऐसे तो उनका धन्यवाद कहने योग्य मैं हूँ नहीं, क्योंकि मैं उनका एक बहुत बड़ा साधक हूँ। और ठाकुर जी की कृपा से ही मेरे मन में एक ऐसा विचार आया कि हमारे गांव में बहुत सारे अमंगल कार्य हो रहे हैं, जिससे हमारे गांव में बहुत सारे अमंगल कार्यों के द्वारा लोग में बहुत सारे दुख व्याप्त हो रहा है। इसके कारण हमारे मन में एक ऐसा विचार आया कि कुछ ऐसा किया जाए जिससे हमारे गांव में, हमारे लोग में, हमारे परिवार में सब लोग को सुख शांति समृद्धि प्राप्ति हो। इसी कामना से मैंने मेरे मन में ऐसा विचार आया कि एक श्रीमद् भागवत कथा ज्ञान यज्ञ का आयोजन किया जाए, जिसके द्वारा कहा गया है भागवत ऐसा चीज़ है, भागवत में वर्णन आया है पीवतम भागवतम रसमाल्यम। भागवत जो है श्रवण करने के लिए नहीं है, भागवत का एक एक कण, एक एक वाक्य हमें पीने के लिए है। उसका श्रवण करने से तो श्रवण करना तो है ही, साथ साथ उसमें जितनी भी सारी बात बताई गई है उसको अगर हम पीते हैं, उसको अपने जीवन में उतारते हैं तो मेरा जीवन धन्य और धन्य हो जाता है।
अच्छा, हमारा हमारे चैनल के माध्यम से जितने लोग इस वीडियो को देख रहे हैं, तमाम जो जनता है उनसे आप क्या अपील करना चाहिएगा, उनको क्या संदेश देना चाहिएगा, क्या कहिएगा उनको?
मैं उन सभी को कहता हूँ, मैं यहाँ पे जो कथा आयोजन किया हूँ, इस कथा में वो आएँ, यहाँ आकर भागीदारी बने और तन मन धन, तन मन धन से तीनों प्रकार से सहयोग कर कर हमें कृतार्थ करे और ठाकुर जी की कृपा से उनकी समस्त कामना को परिपूर्ण हो। और हमारे ग्रामवासी जितने सहयोग हमारा उन्होंने कर रहे हैं और हमें आशा नहीं पूर्ण विश्वास है आगे भी इसी तरह सहयोग करेंगे और ठाकुर जी की कृपा से श्रीमद् भागवत कथा ज्ञान यज्ञ हम लोग बिल्कुल निर्विघ्नता पूर्वक परिपूर्ण करेंगे।
कितने तारीख से लेकर कितने तारीख तक आपका ये कार्यक्रम है?
ये 19 तारीख को हम लोग का जल यात्रा है।
अच्छा।
सुबह प्रातःकालीन लगभग आठ बजे से हम लोग का जल यात्रा होगा और उसी दिन संध्या पाँच बजे से कथा प्रारंभ होगा, जो कि 25 तारीख तक कथा चलेंगे।
अच्छा।
और कथा के बीच भी में सुंदर सुंदर आपको वृंदावन से आए हुए मनमोहक झांकियों का प्रस्तुति किया जाएगा। बड़े दूर दूर से संत लोग का आगमन होना है। ये हमारी इस धरा के लिए बहुत ही सौभाग्य की बात है।
अच्छा, मतलब इस गांव में इस कार्य में सब लोग सम्मिलित हो रहे हैं।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल। हमारे गांव के मुखिया जी श्री प्रमोद बाबू, जिन्होंने हमें बहुत ही सहयोग दिया और हमारे ग्रामवासियों ने भी विशेष रूप से इसमें हर प्रकार से तन मन धन देकर हमें सहयोग किया, इसके लिए मैं उनका जीवन पर्यंत ऋणी रहूंगा।
अभी हमारे साथ गौतम कश्यप जी थे। हमेशा जब भी देखते होंगे, जब भी इनका कार्यक्रम होता है हालांकि एक चीज आप इनका देख रहे हैं, उम्र लगभग ज्यादा नहीं है, लेकिन चर्चा का विषय हमेशा बने रहते हैं। आखिरकार सबसे बड़ी बात है कि कुछ दिन पहले आप देखे होंगे कि सीएम का कार्यक्रम था, उन उस सीएम का जो बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार है, उनके कार्यक्रम में भी इनका बहुत बड़ा योगदान रहा था। उस जगह पर रह के सीएम के कार्यक्रम में भी इन्होंने बहुत बड़ा योगदान दिया था। कहीं ना कहीं गांव से निकल के और पूरे समाज, पूरे विश्व का जब कल्याण होता है, जो लोग आगे बढ़ते हैं, तो ऐसे ऐसे लोगों का बहुत बड़ा सहयोग होता है। सबसे बड़ी बात है कि इतना कम उम्र में जो इन्होंने नाम कमाया है, मैं कहने का योग्य नहीं हूँ, आप समझ सकते हैं। अभी हमारे साथ कुछ ग्रामीण इस जगह पे उपस्थित है, हम उनसे जानना चाहेंगे कि इस डेट में कब का कार्यक्रम और किस कारण आप ये कार्यक्रम करवा रहे हैं अपने गांव में, मैं उनसे जानना चाहूंगा। क्या नाम है आपका?
सुबोध कुमार।
अच्छा ये बताइए कि मतलब आपके गांव में इस प्रकार से शुभ काम हो रहा है, सबसे पहले ग्रामीणों को क्या कहना चाहिए और आसपास के जितने लोग हैं उनको आप क्या कहिएगा?
ग्रामीणों ने इस सभी आदमी पूरे गांव सहयोग दे रहे हैं और तन मन धन से सहयोग दे रहे हैं और पूरे ग्रामवासी को हम धन्यवाद कर रहे हैं।
अच्छा, भंडारा का भी आयोग किया जा रहा है, कितने तारीख को?
हाँ भंडारा भी यहाँ है। वो छब्बीस का है।
अच्छा, 26 तारीख को। और कार्यक्रम कितने तारीख से लेकर कितने तारीख तक है?
उन्नीस से पच्चीस तक चलेगा।
अच्छा, तो मित्रों अभी मैं ग्राम लिलो में हूँ और सबसे बड़ी बात है कि गौतम कश्यप जी के द्वारा ये कार्यक्रम किया जाएगा, कथा श्रवण उनके द्वारा किया जाएगा। जो कथा आप सुनिएगा उनके मुखार बिंदु से सुनिएगा, गौतम कश्यप जी के द्वारा, जिनका कि घर लीलो पड़ता है। और सबसे बड़ी बात है कि लाइव हमारे न्यूज चैनल fatafatnews चैनल से आपको जितना देर कथा चलेगा, 4 से 5 घंटा हमारे चैनल पे आपको यूट्यूब और फेसबुक दोनों चैनल पे आपको लाइव देख सकते हैं। पूरे भारत के लोग इस, इस जगह पे, इस गांव का कथा लाइव अपने हमारे चैनल के माध्यम से देख सकते हैं। एक चीज और कहना चाहता हूं कि जब भी इस गांव में कार्य, किसी भी प्रकार का कार्य होता है, लोगों में काफी उत्साह रहता है और पूरे गांव समाज के लोग उस कार्य में हमेशा उपस्थित रहते हैं। तो 19 तारीख से, अ, प्रवचन स्टार्ट किया जाएगा, 19 तारीख से कथा स्टार्ट किया जाएगा। आप तमाम जितने भी आसपास के लोग हैं इस कथा में शामिल होइए और अपने उज्जवल भविष्य के लिए, अपने परिवार के लिए कथा सुनिए और उज्जवल भविष्य बनाइए। जय हिंद।